असलाम अलेकूम आज़ मैं बनाने जा रहे हैं जिनिजर पेस्ट, इसके लीए मैंने लियावाय 15 kg जितना जिनिजर, इसको जिल के, इतने पीसिस में कट कर लिया, आप जिसमें पीसना हो आप पीश सकते हैं, ब्लेंडर में या जूसर में, किसी भी चीज में, मैंने जिंजर को वाश करके ड्रेन आउट कर लिया था यह बिल्कुल ड्राइ जिंजर है बिल्कुल भी पानी नहीं है इसके अंदर मैंने इसको ब्लेंडर में डाला यह तकरीबन आदा जिंजर है इसका इसके अंदर में मिलाऊंगी दो टीस्पून जितना नमक और इसको इसी तरह से पीस लोगे बीना पानी के यह हमारा जिंजर अच्छे से पीस चुका है बिलकुल अच्छा सा पेस्ट हो गया है मैंने इसमें पानी बिलकुल भी नहीं मिला था यह जिंजर का ही आपको लिक्विड लग रहा है और बगेर पानी के ही बनता है इस जिंजर पेस्ट हमारा रैडी हो गया है मैं इसको इस तरह से पैकिट बढ़ा के फ्रीजर कर लेती हूं इसमें कोई स्मेल नहीं आती अब थोड़ा थोड़ा यूज कर सकते हैं यह रहता है दो से तीन महिने तक आराम से इसको कुछ नहीं होता प्रीजर में और इसका कलर भी खराब नहीं होता आई होप आप ट्राइ करें कि आपको जरूर से पिसंद आएगा थैंक्स पर वाचिंग